hello doston, आज की इस video में हम Public Administration in India के syllabus को समझेंगे, साथ में इस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग जो भी वीडियोस हैं उनकी भी बात करेंगे। तो फ्रेंड्स प्लीज़ इस video को पूरा देखिए ताकि सारी बातें आप सही से समझ सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के अपने इस video को शुरू करते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, तो प्लीज़ दोस्तों यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, इनको पहले आप अच्छे से समझ लीजिए। देखिए दोस्तों, ये जो आपका सब्जेक्ट है Public Administration in India का, ये First Semester BA Programme वाले बच्चों के पास भी है। साथ में जो फोर्थ सेमेस्टर में Political Science Honours के स्टूडेंट्स हैं उनको भी ये सब्जेक्ट दिया गया है। यहाँ पे हम नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत ही बात कर रहे हैं। ये जो आपका सब्जेक्ट है Public Administration in India का, ये First Semester में भी है और ये फोर्थ सेमेस्टर में भी है। लेकिन First Semester में ये BA Programme वाले बच्चों के पास है और फोर्थ सेमेस्टर में जो Political Science Honours के Student हैं उनके पास ये सब्जेक्ट है। तो दोस्तों यहाँ तक आपको एक बात बिल्कुल क्लियर होगी कि ये जो Public Administration in India का सब्जेक्ट है ये First Semester में भी है BA Programme वाले बच्चों के पास, और फोर्थ सेमेस्टर में जो Political Science Honours के Student हैं उनके पास भी ये सब्जेक्ट है। बाकी आगे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, प्लीज़ video को पूरा देखें ताकि सारी बातें आप सही से समझ जाएँ। देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम पहले यहाँ पे syllabus की बात कर लेते हैं, फिर साथ में वीडियोस की भी बात करेंगे। तो एक बार syllabus को आप यहाँ पे देख लो, अभी मैं हिंदी में भी आपको syllabus दिखाऊंगा। तो यहाँ पे यूनिट्स देख सकते हैं आप, यहाँ पर आपको छः यूनिट इस सब्जेक्ट में पढ़नी है। इसमें आपको छः यूनिट्स को पढ़ना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिट्स को। तो जैसे कि यहाँ पे अगर मैं आपको इंग्लिश में हल्का सा दिखा रहा हूँ, बस आपको एक आइडिया लग जाए। इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में यहाँ पे आपको पढ़ना है। इस यहाँ पर डिटेल में बताया गया है कि क्या-क्या बातें यहाँ पर आपको करनी है, ठीक है, क्या क्या बातें आपको पढ़नी है। यूनिट टू में अच्छे से बताया गया है आपको decentralisation and local self governance को पढ़ना है। यूनिट थर्ड में बजट को आपको पढ़ना है। और यूनिट फोर्थ में आपको टेक्नोलॉजी और Public Administration in India के बारे में आपको यहाँ पे पढ़ना है। कई सारी जो, जैसे कि यहाँ पे देखिए यूनिट में यहाँ पे अच्छ-, यहाँ पे संक्षिप्त रूप में लिखा है, लेकिन साथ में यहाँ पे आपको अच्छे से बताया गया है कि आपको ई गवर्नेंस के बारे में पढ़ना है, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे बताया गया है जैसे कि सोशल वेलफेयर पॉलिसीज़ के बारे में आपको पढ़ना है यूनिट फिफ्थ में। बाकी यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है कि आपको education, education, right to education के बारे में पढ़ना है, नेशनल हेल्थ मिशन के बारे में पढ़ना है, फूड में आपको राइट टू फूड सिक्योरिटी के बारे में पढ़ना है, एम्प्लॉयमेंट में आपको मनरेगा के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन यहाँ पे किया गया है syllabus को। बाकी यहाँ पर हम दोस्तों एक बार यहाँ पे हिंदी में syllabus को देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको यूनिट वन में भारतीय प्रशासन के बारे में पढ़ना है, यूनिट टू में विकेंद्रीकरण के बारे में पढ़ना है, यूनिट थर्ड में आपको बजट के बारे में पढ़ना है, जैसे कि बजट की क्या अवधारणा है, बजट चक्र के बारे में आपको पढ़ना है भारत के संदर्भ में, ठीक है। बजट के प्रकार के बारे में आपको पढ़ना है, प्रदर्शन योजना बजट के बारे में पढ़ना है, शून्य आधारित बजट के बारे में पढ़ना है।
इसके साथ ही वित्त मंत्रालय की क्या भूमिका होती है बजट को बनाने में, इसके बारे में आपको पढ़ना है। अभी यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि सारी चीज़ें आपको अच्छे से एक्सप्लेन नहीं की जा रही, तो इसकी भी एक वजह है, अभी मैं आपको बताऊंगा। यूनिट फोर में आपको भारत में प्रौद्योगिकी और लोक प्रशासन के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट फाइव में आपको सामाजिक कल्याण प्रशासन के बारे में पढ़ना है, शिक्षा, शिक्षा का अधिकार पढ़ना है आपको, और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के बारे में पढ़ना है। यहाँ पे देखिए यूनिट फिफ्थ में आपको दो और चीज़ों के बारे में पढ़ना है, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है यहाँ पर, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको दिखाया भी था। तो यहाँ पे देखिए जैसे कि राइट टू सिक्योरिटी के बारे में, मनरेगा के बारे में भी आपको यूनिट फाइव में पढ़ना है। यूनिट सिक्स में दोस्तों आपको भारतीय प्रशासन की समस्याएं और वाद विवाद को पढ़ना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, अब मैं मैंने आपको यहाँ पे syllabus बहुत अच्छे से नहीं समझाया, बस हल्का हल्का यहाँ पे मैंने आपको ये syllabus बताया है। अब इसकी, इसका कारण यह है दोस्तों कि ये जो syllabus है आपको तब ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा जब आप इसके रिगार्डिंग वीडियोज़ को देख लेंगे। जैसे कि विकेंद्रीकरण है, तो विकेंद्रीकरण के रिगार्डिंग भी वीडियोस जो बनी हैं, तो आप जब उसको देखोगे तो आपको ये syllabus समझ में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो वीडियोस बनाई गई हैं वो आपके syllabus पर बेस्ड हैं। जैसे कि विकेंद्रीकरण में आपको क्या-क्या पढ़ना है, विकेंद्रीकरण क्या है, डिसेंट्रलाइजेशन क्या है, इसके रिगार्डिंग अब आपको कई सारी चीज़ें पढ़नी है। साथ में जो पंचायती राज व्यवस्था है, नगर पालिका है, इसके बारे में आपको पढ़ना है। तो वीडियोज़ में ये सारी बातें आपको अच्छे से एक्सप्लेन की गई हैं, तो उस जब आप वीडियोज़ को देख लेंगे तो आपको ये सारी बातें समझ में, ये सारा syllabus और अच्छे से समझ में आ जाएगा। अब थोड़ा वीडियोज़ पे और बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों ये जो आपका सब्जेक्ट है Public Administration in India, इस पर पहले ही वीडियो बनी है। इसकी मतलब ये जो सब्जेक्ट है आपका, इसका जो playlist है, इस सब्जेक्ट की जो वीडियोस हैं उनकी जो playlist है उसका लिंक इस video में आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। आप वहां से उस पूरी playlist को देख सकते हैं, आपको सारी वीडियोस देख, दिख जाएंगी। अब दोस्तों यहाँ पे कई सारे बच्चे, ऐसा थोड़ा कन्फ्यूज़न भी हो सकता है कई सारे बच्चों को कि क्या ये जो वीडियोस अवेलेबल हैं तो क्या वो First Semester और फोर्थ सेमेस्टर दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए मतलब सही हैं। तो मैं यहाँ पे आपको एक बात बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। देखिए दोस्तों, जो First Semester BA Programme के बच्चे हैं उनका भी यही syllabus है बिल्कुल सेम, और फोर्थ सेमेस्टर में जो बच्चे हैं ऑन Political Science Honours के, उनको भी यही सब्जेक्ट दिया गया है और यही syllabus है उनका। तो यहाँ पे कोई ऐसा कोई प्रश्न उठना ही नहीं चाहिए। तो यहाँ पे जो वीडियोज़ हैं वो दो पूरी तरह आपके syllabus पर बेस्ड हैं। तो अगर आप फोर्थ सेमेस्टर के बच्चे हैं तो आप, आप बस अपने syllabus को देखिए और आप, आपके लिए सारी जो मतलब वीडियोज़ हैं वो पूरी तरह यूज़फुल हैं। इसी तरह अगर आप First Semester के बच्चे हैं तो आप अपने syllabus के अकॉर्डिंग यहाँ पे पूरा देख सकते हैं। ये पूरी तरह जितनी भी मतलब टॉपिक्स हैं वो आपके syllabus पर ही बेस्ड हैं, तो ये पूरी तरह आपके लिए यूज़फुल है, हंड्रेड परसेंट आपके लिए यूज़फुल हैं। तो फ्रेंड्स इस सब्जेक्ट का, अब इस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग जो भी वीडियोस हैं उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, playlist का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं। I hope दोस्तों यहाँ तक आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आई होंगी। उम्मीद करता हूँ video आपको पसंद आई होगी। अगर video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ comment करके अपना फीडबैक जरूर दें, video को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.